गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। मेरे YouTube channel Saksham study point में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम उन प्रश्नों को करेंगे जो कि परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। आदि ग्रंथ के लेखक कौन थे? आदि ग्रंथ के लेखक कौन थे? अर्जुन देव। अर्जुन देव को सिख धर्म के पांचवें गुरु भी बोला जाता है। अगला प्रश्न है, मूल स्रोत या फिर प्राथमिक स्रोत किसे कहा जाता है और इनके अंतर्गत कौन कौन सी चीजें आती हैं? देख, मूल स्रोत और प्राथमिक स्रोत के अंतर्गत प्रत्यक्ष अवशेष सामग्री आती है, जैसे कि स्मारक हो गए, कलाकृतियां हो गई, सिक्के हैं, दस्तावेज हैं, पांडुलिपियां हैं, मध्य प्रदेश की शैल चित्रकला है, और हम कहें प्रत्यक्ष तुम्हारा संविधान हो जाएगा, वो भी प्राथमिक स्रोत के अंतर्गत आएगा। जितने भी न्यायालय हैं वो भी प्राथमिक स्रोत के अंतर्गत आएंगे। यंत्र सभी प्राथमिक स्रोत के अंतर्गत आएंगे, यंत्र। और अगला प्रश्न है, सिख धर्म के संस्थापक। सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? गुरु नानक देव। इन्होंने कौन सी परंपरा चलाई थी? गुरु नानक ने कौन सी परंपरा चलाई थी? लंगर परंपरा। लंगर परंपरा। लेकिन लंगर परंपरा को आगे किसने बढ़ाया था और किस नाम से बढ़ाया? लंगर परंपरा को पंगत और संगत के नाम से या फिर संगत पंगत के नाम से गुरु अंगद ने आगे बढ़ाया था। बीसी का तात्पर्य है, बीसी मतलब बिफोर कॉमन एरा। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे प्राचीन गुफा। प्राचीन गुफा पूछ रहा है, प्राचीन गुफा कौन सी होगी? भीमबेटका गुफा, जो कि मध्य प्रदेश में है। कुछ ग्रंथ हैं जैसे कि रामायण के लेखक कौन है? वाल्मीकि। महाभारत के लेखक कौन है? वेदव्यास। अष्टाध्यायी के लेखक पाणिनि। राजतरंगिणी के लेखक कल्हण। मालती माधव के लेखक कौन है? भवभूति। स्वपनवास दत्ता, एक किताब है स्वपनवास दत्ता, इसके लेखक कौन है? भास। और इन्होंने ही, भास ने ही एक चारू दत्ता नाम की किताब लिखी है, भास। कादम्बरी के लेखक कौन है? बाणभट्ट। और हर्ष चरित्र के लेखक भी कौन है? हर्ष चरित्र के लेखक भी बाणभट्ट ही हैं। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? कौटिल्य। कौटिल्य को और किस नाम से जाना जाता है? विष्णुगुप्त के नाम से जाना जाता है। चाणक्य चाणक्य के नाम से भी जाना जाता है या फिर कहें विष्णु गुप्त के नाम से भी जाना जाता है। इन्हीं को ही कहते हैं चाणक्य या फिर विष्णु गुप्त। इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका मेगास्थनीज, जो कि सेल्यूकस निकेटर ने भेजा था चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। ऐसी कौन सी मुद्रा है जो ठप्पा मारकर बनाई जाती थी? ठप्पा मारकर बनाए जाने वाले भारत के प्राचीनतम सिक्के क्या कहलाते हैं? आहत मुद्रा कहलाती है या आहत सिक्के बोल सकते हो आप इनके लिए। पांडुलिपियां थी, पांडुलिपियां हस्तलिखित लिपियां थी जो कि हाथों से लिखी जाती थी, उनके लिए पांडुलिपि बोला जाता था और ये भोजपत्रों पर लिखी जाती थी। उसके बाद ताम्र पत्रों का प्रचलन आ गया, फिर ताम्र पत्र, फिर सुवर्ण पत्र। भोज के पेड़ से प्राप्त होते थे ये भोजपत्र, उन पर लिखी जाती थी पहले। कुल वेद कितने हैं? कुल वेद हैं 4। कौन कौन से हैं? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। सबसे पुराना वेद कौन सा है? सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद। संगीत, जिसमें संगीत है वो कौन सा वेद है? वो है सामवेद। ऋतु संहार, मेघदूत, कुमार संभव, रघुवंश, इनके लेखक कौन है? कालिदास। और कालिदास कौन थे? कालिदास चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में रहते थे, उनके नवरत्न में से एक थे कालिदास। ऐतिहासिक पांडुलिपियों तथा दस्तावेजों को रखने का स्थान क्या कहलाता है? जो कि ऐतिहासिक पांडुलिपियां और दस्तावेज रखे जाते हैं उस स्थान को हम क्या कहते हैं? अभिलेखागार। कहाँ रखे जाते हैं ये सभी चीजें? अभिलेखागार में।